नमस्कार, The News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें उत्तर प्रदेश से यहां पर सामने आ रही है। किसान आंदोलन से जुड़ा हुआ मामला बताया जा रहा है। आपको बता दें योगी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है, छह महीने के लिए हड़ताल पर पाबंदी और साथ ही साथ उल्लंघन पर बिना वारंट के गिरफ्तारी। किसान आंदोलन के बीच ये उत्तर प्रदेश सरकार का बहुत बड़ा फैसला है यहां पर। जी हां, आपको बता दें जहां एक तरफ पंजाब और हरियाणा के किसानों के आंदोलन के बीच उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में छह महीने के लिए हड़ताल पर पाबंदी लगा दी है। यह नियम राज्य सरकार के अधीन सरकारी विभागों, निगम और प्राधिकरण पर लागू रहेगा, आम जनता के लिए नहीं लेकिन केवल सरकारी कर्मचारियों के लिए। अपर मुख्य सचिव कर्मिश डॉक्टर देवेश चतुर्वेदी ने इस संबंध में नोटिफिकेशन जारी किया है। इस नोटिफिकेशन में कहा गया है एस्मा एक्ट लगने के बाद कोई कर्मचारी हड़ताल या फिर प्रदर्शन करते अगर पाया जाता है तो हड़ताल करने वालों को एक्ट उल्लंघन के आरोप में बिना वारंट के गिरफ्तार किया जाएगा। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश सरकार पहले भी इस तरह का फैसला दे चुकी है। राज्य सरकार ने 2023 में भी छह महीने के लिए हड़ताल पर बैन लगा दिया था सरकारी कर्मचारियों के लिए। उस समय बिजली विभाग के कर्मचारी हड़ताल पर चले गए थे, जिस वजह से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने छह महीने तक हड़ताल पर प्रतिबंध लगा दिया था। और अब दोबारा से जो है यहां पर प्रतिबंध लगा दिया गया है क्योंकि लोगों को बहुत दिक्कतों का सामना होता है। अब आप सोचेंगे ये एस्मा क्या है? एस्मा यानी कि इसेंशियल सर्विसेज मैनेजमेंट एक्ट। इस कानून का इस्तेमाल उस समय किया जाता है जब सरकारी कर्मचारी हड़ताल पर जाते हैं। इस कानून को हड़ताल को रोकने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। खास बात यह है कि यह कानून अधिकतम छह महीने के लिए लगाया जा सकता है, जैसा कि अभी लगाया गया उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से। इस आदेश में यह कहा गया है कि राज्य सरकार के अंतर्गत काम करने वाला कोई भी कर्मचारी यदि प्रदर्शन या फिर हड़ताल में अगर शामिल होता है और सामान्य गतिविधि को बाधित करता है तो उसे बिना किसी चेतावनी या फिर बिना किसी वारंट के गिरफ्तार कर लिया जाएगा तुरंत ही। ये नियम राज्य सरकार के अंतर्गत आने वाले सरकारी विभागों, निगमों और प्राधिकरणों पर लागू किया जाएगा। तो ये बड़ा अपडेट यहां पर उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से किसान आंदोलन 2.0 के बीच, क्योंकि योगी सरकार के इस कदम के पीछे उत्तर प्रदेश में चालू होने जा रही बोर्ड की परीक्षाएं, साथ ही साथ आगामी लोकसभा चुनाव और वर्तमान में चल रहा किसान प्रदर्शन माना जा रहा है।
फिर जो है सड़कों पर क्यों उतर आए हैं किसान? आप सोच रहे होंगे फिर से किसान सड़कों पर है। एमएसपी पर लीगल गारंटी की बात चल रही है, साथ साथ कई और भी मांगे हैं, लेकिन आपको बता दें जिस एमएसपी की मांग चल रही है वो एमएसपी के लिए कमेटी बनाई जा चुकी है, पिछले साल बनाई गई थी। अब उसमें ताज्जुब वाली बात यह है जो आपको कोई नहीं बता रहा कि ये जो किसान आंदोलन की यहां बात की जा रही है, जो एमएसपी का पूरा इसमें यहां पर कहा जा रहा है जिस पर सहमति नहीं बन रही, एमएसपी की जब कमेटी बनी उसमें तीन सदस्य मांगे गए थे संयुक्त किसान मोर्चा से 2022 में। आज तक तीन क्या एक भी सदस्य उन्होंने नहीं दिया है इस कमेटी के लिए, और यहां पर आकर के हंगामा शुरू कर दिया। बहरहाल कहा तो यह जा रहा है कि सभी जगह ये आंदोलन चल रहा है, लेकिन अगर उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में आंदोलन दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा है। कल खुद हम ग्राउंड जीरो पर कवर करने पश्चिमी उत्तर प्रदेश गए थे तो वहां भी हमने देखा किसान खेतों में काम कर रहे हैं। ये केवल कुछ यहां पर इसमें किसान हैं जो पंजाब से आए हैं, साथ ही साथ अराजक तत्व इसमें शामिल हैं जो पिछली बार भी शामिल थे, क्योंकि ये आंदोलन के नाम पर क्या हो रहा है, किसान आंदोलन के नाम पर क्या कहा जा रहा है, खालिस्तान की मांग की जा रही है, ये कहा जा रहा है कि अब Modi को पंजाब नहीं आने देंगे। ये इनके नेता कह रहे हैं कि राम मंदिर बनने से Modi का ग्राफ बहुत ज्यादा बढ़ गया है, अब हम ये सब प्रदर्शन करके Modi के ग्राफ को हमें नीचे लाना है। और किसी का कहना है कि चुनाव आ रहा है, विपक्ष की तरफ से कराया जा रहा है, तो सब समझ चुके हैं कि ये सुनियोजित तरीके से ये आंदोलन जो है ये किया जा रहा है और इसकी बैकिंग कहां से है, सब इस बारे में भलीभांति अवगत हैं। लेकिन अब भाई इसी बीच उत्तर प्रदेश सरकार का एक बड़ा मास्टरस्ट्रोक, और वैसे ही उत्तर प्रदेश में जो है यहां पर इस बार कोई भी आंदोलन जो है यहां पर किसानों की तरफ से होता हुआ नजर नहीं आ रहा है, बल्कि उनकी तरफ से यही कहना है कि हम जो है सरकार से संतुष्ट हैं, चाहे फिर वो केंद्र सरकार हो चाहे योगी सरकार हो। ये वहां के किसानों का कहना है। जैसे कल हम गए थे ग्राउंड जीरो पर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, किसान अपने खेतों में काम कर रहा है। बहरहाल इसी बीच किसानों के जो संगठन है वो ये दावा कर रहे हैं कि उनके साथ हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसान भी शामिल हैं। हालांकि इस बार पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इसका कहीं भी दूर दूर तक कोई खास असर नहीं देखने को मिल रहा है। उत्तर प्रदेश से किसान प्रदर्शन की कोई भी बड़ी खबर अभी तक सामने नहीं आई है और ना ही कहीं पर अराजकता देखने को मिली है। तो कहीं ना कहीं जो कानून व्यवस्था उत्तर प्रदेश में जो लगातार सुधार हुआ है, ये उसका भी एक नतीजा देखने को यहां पर मिल रहा है। बहरहाल इसी बीच अगर बात की जाए तो एक तरफ अब देखना होगा कि जो किसान आंदोलन Shambhu border पर चल रहा है वो किस ओर करवट लेगा, क्योंकि नाम तो है किसान आंदोलन, लेकिन उसके बीच में जो अराजक तत्व शामिल हैं, जो पथराव कर रहे हैं, खालिस्तान की मांग कर रहे हैं, Modi का ग्राफ नीचे करने की बात कर रहे हैं किसान आंदोलन के नाम पर।
बहरहाल, अब यहाँ पर ये जो उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से एस्मा लगाया गया है, इसके बारे में आपको और जानकारी दे देते हैं। अधिकतम छह महीने के लिए लगाया जा सकता है, लेकिन यदि केंद्र सरकार मानती है कि इसे और ज्यादा बढ़ाने की जरूरत है तो वो इसे और भी लंबे समय के लिए बढ़ा सकती है। हालांकि एक बार में छह महीने से अधिक का ऑर्डर नहीं दिया जा सकता, इसलिए यहां पर योगी सरकार की तरफ से फैसला लिया गया कि छह महीने के लिए एस्मा एक्ट को लगाया जाएगा। इसेंशियल सर्विसेज मेंटेनेंस एक्ट उन्नीस सौ अड़सठ में लागू किया गया था। एस्मा के अंतर्गत सजा का क्या प्रावधान है उसके बारे में भी आपको मैं एक बार बता देता हूं। पहला बिंदु इसमें यह है कि एस्मा लागू होने के बाद यदि कर्मचारी हड़ताल पर जाता है तो वह अवैध और दंडनीय है। क्रिमिनल प्रोसीजर अठारह सौ अठानवे पांच ऑफ अठारह सौ अठानवे के अंतर्गत एस्पा लागू होने के उपरांत इस आदेश से संबंधित किसी भी कर्मचारी को बिना किसी वारंट के गिरफ्तार किया जा सकता है। इसके बारे में हमने आपको पहले बताया, ये पहला और मुख्य बिंदु है। जो इसमें दूसरा पहलू है वो ये है कि इस एक्ट में यह भी कहा गया है कि यदि किसी आवश्यक सेवा के रख रखाव के लिए ओवरटाइम करने की जरूरत है तो कर्मचारी इससे इनकार नहीं कर सकता है। ये इसमें दूसरा पहलू है एस्मा एक्ट का। तीसरा इसमें जो बिंदु है कि कोई भी व्यक्ति जो अन्य व्यक्तियों को हड़ताल में भाग लेने के लिए उकसाता है, यानी कि वो सरकारी कर्मचारी और भाग लेने के लिए अगर उकसा रहा है तो उसको एक वर्ष की जेल या फिर एक हजार रुपए का जुर्माना या फिर दोनों किए जा सकते हैं। इसके बाद अगला इसमें बिंदु है कि यदि कोई व्यक्ति हड़ताल को वित्तीय मदद देता है, यानी कि फाइनेंशियल हेल्प करता है, तो इस कानून के अंतर्गत ऐसा करना जो है वो जुर्म है और ऐसे व्यक्ति को एक वर्ष तक का कारावास, एक हजार रुपए का जुर्माना या फिर ये दोनों हो सकते हैं। तो ये तमाम डिटेल्स हैं इस एस्मा एक्ट को लेकर के। तो यहाँ एक तरफ जो किसान आंदोलन जिसकी कॉल दी गई थी तेरह फरवरी को, तेरह फरवरी से ही देखने को मिल रहा है कि उत्तर प्रदेश में इस बार इस किसान आंदोलन का दूर दूर तक कोई भी असर नहीं है। अगर बात की जाए संयुक्त किसान मोर्चा की, वो भी अलग इसमें नजर आ रहा है और कहीं ना कहीं ये आंदोलन जो है वो भी Shambhu border पर हालांकि गंभीर बना हुआ है, लेकिन बाकी जगहों पर आप देखेंगे तो वहां पर इसका कोई भी असर देखने को नहीं मिल रहा है। और इसी बीच यहां पर उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से बड़ा मास्टरस्ट्रोक एस्मा एक्ट लागू कर दिया गया है। छह महीने के लिए कोई भी सरकारी कर्मचारी जो है हड़ताल पर नहीं जा सकता, किसी आंदोलन प्रदर्शन में हिस्सा नहीं ले सकता, नहीं तो बिना वारंट गिरफ्तारी होगी। बहरहाल आपका क्या कहना है अब इस पूरी खबर पर, इस पूरी रिपोर्ट पर जो उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से कदम जो उठाया गया है, जो फैसला लिया गया, और पहले भी हम देख रहे हैं ये किसान आंदोलन के नाम पर जो अराजकता फैलाई जा रही है उसमें कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश में इस बार दूर दूर तक उसका कोई भी लेना देना देखने को नहीं मिल रहा है। बहरहाल अब आपका क्या कहना है इस पूरी खबर पर, आप जरूर हमारे से कमेंट बॉक्स में शेयर करें और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहें The News के साथ। धन्यवाद।